Hello everyone, I am Dileep Kumar, lecturer at Government Boys Degree College, Shahdadpur. Today uh, we will learn about the class Sarcodina, chapter number 7, class first year. आज हम डिस्कस करेंगे Sarcodina के बारे में कि क्लास Sarcodina जो कि प्रोटोजोआ का सेकंड क्लास है, इसके बारे में हम अगर हम डिस्कस करेंगे तो इसमें कोई भी ख़ास स्पेसिफिक आर्गन मूवमेंट के लिए इसमें नहीं है जिससे कि ये ऑर्गेनिज्म मूव कर सके, मगर इसमें ऐसे फॉल्स लेग्स, फॉल्स लिम्स बनते हैं जिसको सीडोपोडिया कहते हैं। Pseudo means false and poda means legs. चलने के लिए इसमें झूठे पाँव बनते हैं, उसकी वजह से ये मूव करता है। कैसे ये मूव करता है, अगर आप इसको देखेंगे, ये Amoeba है। अगर आप Amoeba को देखेंगे तो Amoeba की कोई भी एक पर्टिकुलर शेप नहीं है, ये अपनी शक्ल को बदलता रहता है। और इसमें मूवमेंट कैसे होती है कि इसमें जो एक्सटेंड सिलेंडर बनते हैं, सिलेंडर शेप बनते हैं, इसमें एक्सटेंशन होती है और सिलेंडर लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं। These are the cylinder like structure. इनमें जो ये प्रोजेक्शन हो रही है इनको सीडोपोडिया कहते हैं, उंगलियों की तरह ये ऐसे चलता है, ऐसे चलता है, इसमें प्रोजेक्शन बनती जाती है और हाथ की जैसे उंगलियां हैं इसकी तरह इसमें प्रोजेक्शन होती है, उनको सीडोपोडिया कहते हैं। अब देखें ये जो मैंने कलर लगाया है आपको समझाने के लिए कि ये जो ग्रीनिश कलर है ये कंटेंट है इसका, इसमें ये समझेंगे इसका साइटोप्लाज्म है। अब जैसे ही प्रोजेक्शन बनेंगी, ये देखें वाइट है, तो जैसे ये प्रोजेक्शन बनेंगे इनको सीडोपोडिया कह रहे हैं। ये जो कंटेंट है ये कंटेंट फ्लो होगा इन प्रोजेक्शन में, इन प्रोजेक्शन में ये फ्लो होगा और ये ऐसे आगे की तरह, आगे की तरफ ये पूरा Amoeba मूव करेगा। आगे फिर प्रोजेक्शन होगी, आगे फिर प्रोजेक्शन होगी और सीडोपोडिया बनेंगे, फिर जो ये साइटोप्लाज्म है उसके अंदर ड्रेनेज होगा, कंटेंट इसके अंदर फ्लो होगा और इस तरीके से ये Amoeba है जो मूव कर, करेगा with the help of pseudopodia. और ये रिपीट होता जाएगा, ये जो एक्टिविटी है कंटेंट फ्लो की ये रिपीट होती जाएगी, प्रोजेक्शन बनते जाएंगे और इस मूवमेंट को हम कहेंगे एमेबॉइड मूवमेंट। अगर हम टाइप्स की बात करें Sarcodina की टाइप्स की कि इसमें कौन से और जो है ऑर्गेनिज्म आते हैं, तो इसमें पैरासाइटिक जो है सार्कोडियन भी आते हैं। जो पैरासाइटिक सार्कोडियन है उनमें एंट Amoeba हिस्टो histolytica, Entamoeba histolytica भी आता है जो कि कॉज करता है ह्यूमन बींग्स में dysentery. Dysentery लूज मोशन की तरह होती है, मगर इसमें पीप लाइक स्ट्रक्चर, वाशरूम में पीप लाइक स्ट्रक्चर और ब्लीडिंग भी आती है। जब बंदा वाशरूम करने बैठता है, उठता है, तो वो फील ऐसे करता है और भी बाकी मवाद है जो मुझे वाशरूम करना है, तो और पेनफुल होता है और इसमें ब्लीडिंग भी आती है। dysentery दो किस्म की होती है, एमेबिक डाई dysentery को तो एंट Amoeba histolytica करता है, मगर एक बैक्टीरियल dysentery भी होती है जो बैक्टीरिया की वजह से होती है, उसको बेसिलरी dysentery कहते हैं। Marine shelled, marine shelled Sarcodina, जो मेरीन में समंदर में रहते हैं और उनके ऊपर शेल होता है। जो फर्स्ट लेक्चर में मैंने कहा था कि इनके ऊपर सिलिया भी होते हैं, फ्लेजिला भी होते हैं और शेल लाइक स्ट्रक्चर भी मौजूद होते हैं। इनमें जो ऑर्गेनिज्म आते हैं shelled सार्कोडियन में, तो एक है radiolarian ooze और दूसरा है ग्लोबी gilobigerina ooze, gilobigerina ooze and radiolarian ooze. ये दो किस्म के जानदार इसमें आते हैं। ये क्या करते हैं कि ये मेरीन के अंदर जो एक लेयर बनता है, एक बेल्ट बनता है इनकी डिपोजिशन से, एक इवोल्यूशन हिस्ट्री में भी ये बात देखी गई है। अगर जियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखेंगे तो ये जो लेयर बनता है वो इनकी वजह से बनता है। और अगर कहीं पे इनकी जानदार मिल जाएं कहीं पे, तो ये पेट्रोलियम पेट्रोल को डिटेक्ट करने में भी हेल्प करते हैं। अगर पेट्रोलियम के पस मंज़र से देखें तो ये हेल्पफुल हैं, ये क्लू देते हैं। अगर ये जानदार कहीं पे मिल गए तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे पेट्रोलियम की डिपोजिशन भी पॉसिबल है। अगर आप gilobigerina को देखेंगे तो जस्ट लाइक इस तरह का, इस तरह की ये पिक्चर है। तो आज हमने पढ़ा है Sarcodina. Sarcodina में कोई भी ऐसा जो है ऑर्गन नहीं है जिससे मूव कर सकें, मगर सीडोपोडिया लाइक जो है बनते हैं झूठे पाँव, जिससे कि वो हेल्प कर सकता है। और इसमें जो जानदार आते हैं वो आते हैं रेडियोलेरिन एंड gilobigerina और Amoeba, ये जानदार इसमें आते हैं। Thank you so much.